Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों रिसेंटली आपने देखा होगा The Kerala Story को लेकर बहुत सारी बहस छिड़ रखी है देश के अंदर, काफी डिबेट हो रहा है सोशल मीडिया से लेकर टीवी तक, हर जगह आपको ये देखने को मिलेगा। लेकिन कल यहां पर खबर आई है, देखिए जो kerala story है उसका जो मूवी रिलीज होगा वो फिफ्थ ऑफ मई को होने वाला है। लेकिन इसका जो सर्टिफिकेशन है, जो central board of film certification होता है सीबीएफसी, उनके द्वारा बोला गया है कि A certificate जो है वो kerala story को दिया जाएगा। ए का मतलब होता है एडल्ट। ये आप देख सकते हो the Kerala Story receives A certificate after 10 changes suggested by CBFC committee. तो आज हम इस वीडियो के अंदर अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखो, कई बार UPSC से लेकर हर जगह जो है वो कई बार ऐसी चीजें पूछ देता है जो शायद आपका ध्यान ना जाए, क्योंकि यूजुअली क्या होगा, हमारा ध्यान इसके डिबेट पर जाएगा, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, वो सब के बातों में आप उलझे रहेंगे। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हमारे देश के अंदर जो फिल्म सर्टिफिकेशन है वो वर्क करता है और यहां पर the Kerala story में क्या-क्या चेंजेस किए गए, जो 10 बदलाव किए गए वो, वो क्या थे, साथ में काफी कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके पास एक बड़ा मौका है। ये वाला जो बैच है जो कि फिफ्थ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है, इसके अंदर आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी आपको मिलेगी एक सिंगल बैच में। इसमें अगर आप UPSC 2024 क्रैक कर लेते हैं प्रीलिम्स वाला, तो उसमें आपको मेंस जो रेसिडेंशियल प्रोग्राम है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। इसके अलावा चाहे आपको ईपीएफओ का क्रैश कोर्स हो गया या फिर 2025 का, अ, तैयारी है, ग्रेड बी का एग्जाम है, just use the code Ankit live. और साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए the Kerala story को आपने देखा होगा, कई बार आप मूवी देखने जाते हैं तो मूवी के स्टार्टिंग में एक सफेद, अ, रंग का पेज जैसा आता है, उसमें कुछ लिखा होता है और उसमें अक्सर आपको देखने को मिलेगा कभी यू ए लिखा होता है, कभी एट लिखा होता है, कभी सिर्फ यू लिखा होता है। तो ये सारी चीजें क्या होती हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन The Kerala Story को A certificate मिला है, मतलब कि अडल्ट certificate. कहने का मतलब है कि जो लोग 18 वर्ष के ऊपर हैं वही इस मूवी को देख सकते हैं, उसके नीचे वाले आयु के जो लोग हैं, बच्चे हैं, वो नहीं देख पाएंगे। और इसके साथ साथ जो सीबीएफसी है, central board of film certification है, उन्होंने 10 चेंजेस सुझाए थे जो कि हटा दिए गए, मूवी से 10 चेंजेस हटा दिए गए हैं। और आपको ध्यान रखना है कि सीबीएफसी के अंदर ये जो एग्जामिनिंग कमेटी होती है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा ये कमेटी कैसे बनती है, लेकिन ये जो एग्जामिनिंग कमेटी है उन्होंने यहां पर सारे चेंजेस किए गए हैं। और इसके साथ साथ एक और चीज, इंटरेस्टिंग चीज आपको पता ही होगा कि जिसको लेकर एक बड़ा डिबेट हो रहा है। देखो the Kerala Story क्या है, बेसिकली यहां पर चार महिलाओं की कहानी है जिसमें यह बताया गया है कि ये हिंदू महिला थी, अलग-अलग रिलीजन की महिला थी और उनको इस्लाम में कन्वर्ट किया गया और फिर जो है आईसिस ज्वाइन करने के लिए भेज दिया गया। तो यहां पर जो मूवी का आंकड़ा है वो ये कहना है, मूवी में जो बताया जा रहा है कि 33,000 जो वुमेन है उनको कन्वर्ट कराकर जो है आईसिस ज्वाइन कराया गया। तो इसको लेकर भी डिबेट है, क्या ये जो नंबर है वो सही है नहीं है। यहाँ पर जो केरला के सीएम है वो कुछ और कह रहे हैं, जो प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर हैं वो कुछ और कह रहे हैं। तो जो एग्जामिनिंग कमेटी है उन्होंने डॉक्यूमेंट्री प्रूफ भी मांगा था जो है फिल्म मेकर से कि आपका जो भी यहाँ पर आपने जो आंकड़ा दिखाया है उसका आपका डॉक्यूमेंट्री प्रूफ क्या है, तो कहीं ना कहीं वो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सबमिट किया होगा। चलो इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको बता दूं कुछ जो चेंजेस किए गए हैं, जैसे यहाँ पर एक जो डायलॉग है वाया पाकिस्तान, उनको पैशन की मदद अमेरिका भी करता है, तो ये जो चीज है, ये जो डायलॉग है वो मूवी से हटा दिया गया। यहां पर एक और डायलॉग है जो कि रिलेट करता है कम्युनिस्ट पार्टी से, communist party not allowing Hindu rituals was also deleted. मतलब कि यहां पर जो कम्युनिस्ट पार्टी है हमारे देश में वो हिंदू रिचुअल्स को अलाउ नहीं करती है, ये भी डायलॉग था, उसको हटाया गया मूवी के अंदर। फिर इसके अलावा सेंसर कमेटी ने यहां पर यह भी कहा कि इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी जो शब्द का इस्तेमाल किया गया मूवी में उसमें से आप इंडियन शब्द हटा दो, सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी यहां पर लिखो। और इसके अलावा मैं आपको यह भी बता दूं कि यहां पर एक फॉर्मर जो सीएम है केरला के, उनका भी एक interview था मूवी के अंदर, उसको भी डिलीट करने का सजेशन दिया गया था सीबीएफसी के द्वारा। अब एग्जैक्टली जो मूवी आएगी उसमें देखना होगा कि क्या हुआ है क्या नहीं, लेकिन करीब 10 ऐसे बदलाव जो हैं, जो कट्स हैं वो मूवी में लगा दिए गए हैं। और इन्हीं सारे मूवी को लेकर पूरी कंट्रोवर्सी हो रही है। यहां पर जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India है, इंडियन नेशनल कांग्रेस है, वो ऑब्जेक्ट कर रहे हैं कि ये केरला के नेगेटिव इमेज को दिखा रही है पूरी मूवी, उसको रिलीज नहीं होने देना चाहिए। दूसरी तरफ जो बीजेपी है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट में है, वो कह रहे हैं नहीं होना। तो ये सारे डिबेट चलते रहेंगे। खैर, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये फिल्म सर्टिफिकेशन भारत में कैसे होता है। देखो ध्यान रखना, 1952 का एक्ट है, दैट इज सिनेमेटोग्राफी एक्ट, उसके तहत यहां पर फिल्म सर्टिफिकेशन, मतलब भारत में अगर कोई भी मूवी पब्लिक में दिखाई जाएगी, जो लोग देखेंगे, चाहे वो शॉर्ट फिल्म हो या फिर जो फीचर फिल्म हो गया 2 घंटे की, 2.5 घंटे की, कोई भी अगर चीजें दिखाई जाती हैं तो उसके लिए आपको certificate लेना होता है, ऐसे आप कुछ भी नहीं दिखा सकते। और मान लीजिए कोई एक ऐसी फिल्म बनी जो कि भारत के सॉवरेनिटी के खिलाफ है, इंटीग्रिटी सिक्योरिटी ऑफ India के खिलाफ है, हमारा जो फ्रेंडली रिलेशन है फॉरेन स्टेट के साथ, फॉरेन कंट्रीज के साथ, वो अगर इंपैक्ट होता है तो हो सकता है कि उन मूवीज को बैन भी कर दिया जाए, उसको पब्लिश नहीं करने दिया जाए। फिर इसके अलावा यहां पर अगर करप्ट मोरालिटी के पर्पज से दिखाया जा रहा है, पब्लिक ऑर्डर पर एक बड़ा इंपैक्ट आएगा, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो सकता है, तो वो सारे मूवीज भी स्क्रीन नहीं किए जाएंगे। ठीक है, तो ये सारी चीजें कैसे गवर्न होती हैं, ये जो सिनेमेटोग्राफी एक्ट है 1952 का, उसके तहत होता है। और जो मैटर है सर्टिफिकेशन का भारत में, वो आए दिन होता रहता है, कभी कुछ आपको सुनने को मिलेगा, कभी देखो होता क्या है ना यहां पर कि हर एक प्रोड्यूसर चाहता है कि उसको ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस देखे, तो इसलिए जरूरी हो जाता है कि उसको कौन सा certificate मिल रहा है, ए अडल्ट वाला मिल रहा है, यूए मिल रहा है, क्या मिल रहा है, वो सारी चीजें मैं आपको आगे बताऊंगा, इसलिए हम सबको इसके बारे में जानना चाहिए। अब देखो ये सारी चीजें कैसे गवर्न होती हैं। सिनेमेटोग्राफी एक्ट जो 1952 का है उसके अंदर एक बॉडी है सीबीएफसी। सीबीएफसी क्या है? Central board of film certification, ठीक है। इसके अंदर, इस बोर्ड के अंदर टोटल कितने मेंबर्स होते हैं ध्यान रखिएगा, 25 मेंबर्स होते हैं और 60 एडवाइजरी पैनल मेंबर्स होते हैं अक्रॉस India, और इसको हेड किया जाता है एक चेयरपर्सन के द्वारा। अब ये जो मेंबर्स हैं, चाहे वो 25 बोर्ड के मेंबर्स हो गए या फिर 60 एडवाइजरी पैनल मेंबर्स हो गए, उन सभी को अपॉइंट कौन करता है? जो आई एंड बी मिनिस्ट्री है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जो मिनिस्ट्री है, वो यहां पर अपॉइंट करती है। जनरली अगर आप देखोगे जो बोर्ड के मेंबर्स होते हैं, ये जो 25 बोर्ड के मेंबर्स हैं ना, वो फिल्म इंडस्ट्री के ही होते हैं। फिल्म इंडस्ट्री, जो टीवी प्रोफेशनल्स हो गए, उन्हीं के मेंबर्स होते हैं। और जो बाकी के 60 एडवाइजरी पैनल के मेंबर्स होते हैं वो इस इंडस्ट्री के बाहर से होते हैं यूजुअली, ताकि उनके ओपिनियन को भी यहां पर सुना जाए। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि सीबीएफसी के अंदर टोटल 25 बोर्ड मेंबर्स और 60 एडवाइजरी पैनल मेंबर्स होते हैं। और इनका जो टेन्योर है, जो चेयरपर्सन और जो बोर्ड के मेंबर्स हैं उनका टेन्योर होता है 3 साल का जो टर्म होता है, और जो एडवाइजरी पैनल मेंबर्स हैं 60, उनका टेन्योर होता है 2 साल का, ठीक है। अब यहां पर जो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन है, मतलब कि आए दिन कैसे ये पूरा बॉडी चलेगा, सीबीएफसी कैसे चलेगी, उसका काम देखभाल सीईओ के द्वारा किया जाता है। लेकिन जो फिल्म सर्टिफिकेशन का पूरा निर्णय है कि कौन से फिल्म को कौन सा certificate देना है, वो सारी चीजें एग्जामिनिंग कमिटी करती है। अब ये एग्जामिनिंग कमिटी कौन अपॉइंट करता है, ध्यान रखिएगा, एग्जामिनिंग कमिटी को अपॉइंट करा, करा जाता है बाय रीजनल ऑफिसर। एक्चुअली क्या है कि सीबीएफसी का टोटल 9 रीजनल ऑफिस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एक है मुंबई में, एक है कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, हैदराबाद, न्यू दिल्ली, कटक, गुवाहाटी। अब क्या होता है ना, जिस भी रीजन में जो मूवी बन रही है उनको अपने रीजन में यहां पर अपने रीजनल ऑफिसर से certificate लेना होता है। तो रीजनल ऑफिसर के पास वो जाते हैं और फिर वो जो रीजनल ऑफिसर है वहां पर वो एग्जामिनिंग कमिटी फॉर्म करता है, बनाता है, और ये जो कमिटी है वही डिसाइड करती है कि किसको क्या certificate मिलना चाहिए। जैसे यहां पर मैंने आपको बताया ना, ये वाला जो, अ, आपका था, अ, क्या कहते हैं, The Kerala Story का, तो यहां पर 10 चेंजेस करना, यहां पर A certificate देना, ये कौन किया, ये एग्जामिनिंग कमिटी की है। तो ये हमें समझने की जरूरत है। अब देखो यहां पर क्या है ना, मैं आगे इसके बारे में बताऊं, इसके अलावा मैं आपको बता दूं, शॉर्ट फिल्म जो होती है ना, जो छोटी छोटी फिल्में होती हैं, दस, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, जैसे अभी रिसेंटली आपने देखा ऑस्कर में, अ, एलिफेंट, द एलिफेंट विस्पर, अ, उसको ऑस्कर मिला, राइट, भारत की जो शॉर्ट फिल्म थी, पहली बार ऐसा हुआ। तो वो सारी जो शॉर्ट फिल्म होती है उसके लिए यहां पर जो एग्जामिनिंग ऑफिसर होते हैं और एक मेंबर होते हैं वो यहां पर डिसाइड करते हैं। कुछ कुछ शॉर्ट फिल्म में यहां पर 4 मेंबर की कमेटी बनाई जाती है जिसमें 2 वुमेन होंगी, ठीक है। ये शॉर्ट फिल्म के लिए, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जानना ये जो बड़ी बड़ी फिल्में होती हैं 2 घंटे 3 घंटे की, वो कैसे सर्टिफिकेशन होता है। पहले तो क्वेश्चन ये है कि टोटल कितने प्रकार के सर्टिफिकेशन होते हैं, कैटेगरीज कितने होते हैं। देखो इनिशियली क्या हुआ था, जब 1952 में सिनेमेटोग्राफी एक्ट आया था तो उस समय 2 तरह के कैटेगरीज होते थे।
एक होता था यू और दूसरा होता था ए। बस पहले ये दो तरीके के होते थे। यू, अगर मान लो किसी फिल्म को यू certificate दे दिया, ठीक है, एग्जामिनिंग कमेटी ने, तो इसका मतलब हुआ उस मूवी को कोई भी देख सकता है, ये फैमिली के लिए बनी है, यहां पर चिल्ड्रन से लेकर छोटे बच्चे से लेकर बड़े तक कोई भी उस मूवी को देख सकता है। लेकिन किसी फिल्म को अगर A certificate दिया गया तो उस केस में सिर्फ अडल्ट ही उसको देख सकता है। और आपको पता है ये अडल्ट का डेफिनेशन है, मतलब 18 साल से ऊपर का जो उम्र के जो लोग हैं वही उसको देख सकते हैं। <laughs> और मुझे याद है जब मैं 16-17 साल का था, एक दो बार मैं मूवी देखने गया, चलो फैमिली के साथ या फिर बड़े भाई के साथ, तो पता चला वहां पर आईडी कार्ड मांग लिया मेरे से। तब मुझे उस समय पहली बार पता चला था कि अच्छा ऐसा भी होता है कि 18 साल से ऊपर होना पड़ेगा तब मैं मूवी के अंदर एंटर कर पाऊंगा। तो ये, ये हो चुका है। खैर जो भी है, पहले दो तरीके के कैटेगरीज होते थे। फिर आगे चलकर जून 1983 में यहां पर एक नया रूल आया जिसमें दो और कैटेगरीज ऐड कर दी गई। अब ये कौन सी थी? एक था यू ए और दूसरा है एस। अब देखो जो यू ए है ना, इसका मतलब क्या होता है? Unrestricted public exhibition but parents of children below the age of 12। मतलब कि अगर 12 साल से के नीचे का जो बच्चा है अगर वो उस मूवी को देखने जा रहा है तो उस केस में पेरेंट भी उसके साथ होने चाहिए। पेरेंट गाइडेंस के अंदर वो देख सकता है। वो पेरेंट के ऊपर निर्भर करता है कि क्या वो अपने बच्चे को दिखाना चाहते हैं कि नहीं, ठीक है। मतलब कि एक वार्निंग दी जाती है एक तरह से पेरेंट को, देखिए यहां पर कुछ ऐसे सीन्स होंगे मूवी के अंदर जो आपके चाइल्ड को हो सकता है शायद अफेक्ट करें, तो इसलिए वो आपका डिसीजन होगा। तो यू ए बेसिकली यहां पर जो फिल्म को certificate को दिया जाता है तो उसमें यह कंडीशन होता है। और फिर ये जो एस वाला है ना, एस कैटेगरी में क्या होता है कि कुछ स्पेसिफिक ऑडियंस के लिए होता है, स्पेशलाइज्ड, जैसे कि डॉक्टर्स, साइंटिस्ट, कुछ मूवी ऐसी बनाई गई सिर्फ वो डॉक्टर्स ही समझ सकते हैं और किसी को नहीं दिखाना चाहिए, नहीं तो डर जाएंगे। तो कई बार ऐसा होता है कि वो स्पेसिफिक ऑडियंसेस के लिए भी होते हैं। देखो ये चार certificate होता है। अब अब ऑब्वियस सी बात है, अब एक कोई भी फिल्म मेकर है वो क्या चाहेगा? वो चाहेगा कि उसको यू कैटेगरी का certificate मिले। क्यों? क्योंकि सभी लोग उसको देख पाएंगे तो यहां पर उसका ऑडियंस बढ़ जाता है। लेकिन अगर किसी फिल्म को एक certificate मिलता है, मतलब सिर्फ 18 साल के ऊपर देख पाएंगे, तो रिस्ट्रिक्शन हो गया ना यहां पर। तो ज्यादातर फिल्म मेकर चाहते हैं कि उनको यू कैटेगरी का मिले, लेकिन the Kerala story को कौन सा मिला है? A certificate मिला। आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि A certificate का मतलब क्या है। अब क्वेश्चन यह है कि यह प्रोसेस कैसे होता है। देखो यहां पर एक रूल बनाया गया था 1983 में, सिनेमेटोग्राफी सर्टिफिकेशन रूल्स 1983, जिसके तहत प्रोसीजर है कि अगर किसी भी फिल्म मेकर को certificate लेना है तो वो कैसे लेना पड़ेगा। तो यहां पर सबसे पहले मैंने आपको बताया जो 9 रीजनल ऑफिसेज हैं उनमें से किसी एक में आपको जाना पड़ेगा और अपने फिल्म को जमा करना पड़ेगा ताकि आपको certificate मिल सके। तो जब आप वहां पर जाओ, जाओगे तो जो रीजनल ऑफिसर है, जो हेड है वहां पर उस रीजन का, वो 4 मेंबर का पैनल गठन करता है जिसमें 2 महिलाएं होती हैं कम से कम, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब यहां पर जो 4 मेंबर जो होते हैं वो उन्हीं को कहते हैं एग्जामिनिंग कमिटी, और ये एग्जामिनिंग कमिटी कहती है, बताती है कि ये ये कट होना चाहिए मूवी के अंदर, ये सही नहीं है, अगर आप ये कट नहीं करोगे तो हम आपको अडल्ट का certificate दे देंगे, अगर आप ये कट कर दोगे तो हम आपको यू का certificate दे देंगे। तो ये सारी चीजें डिस्कशन होती हैं। तो जो फैसला है ना फाइनली चार मेंबर्स में वो मेजॉरिटी से लिया जाता है। लेकिन मान लो अगर दो दो की मेजॉरिटी ऐसे आ गया, दो लोग कह रहे हैं कि नहीं यू मिलना चाहिए, दो लोग कह रहे हैं नहीं एडल्ट का certificate मिलना चाहिए, तो फाइनल डिसीजन जो चेयरपर्सन होता है उस कमेटी का वो लेता है। तो यहां पर अब मान लो किसी फिल्म मेकर को बोला गया कि आपका फिल्म ए कैटेगरी का है, जैसे The Kerala Story को, लेकिन फिल्म मेकर ने कहा कि नहीं हम सेटिस्फाइड नहीं, हम चाहते थे कि इसको यू कैटेगरी का मिले, तो उस केस में वो क्या कर सकता है? उस केस में वो वापस से रीअप्लाई कर सकता है, लेकिन फिर वो जाता है रिवाइजिंग कमेटी के पास, और रिवाइजिंग कमेटी में चेयरपर्सन होते हैं और नौ मेंबर्स की कमेटी बनती है, नौ मेंबर्स तक की कमेटी बनती है, और फिर ये लोग नौ मेंबर्स ये फाइनली डिसाइड करते हैं कि क्या होगा। अब मान लो फिर भी फिल्म मेकर सेटिस्फाइड नहीं है, तो यहां पर एक तरीका है, वो है अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास जाने का। जैसे आपने देखा होगा एनवायरमेंट के पर्सपेक्टिव से एक ट्रिब्यूनल है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, और भी इस तरह के कई सारे ट्रिब्यूनल्स आपने सुने होंगे, अलग अलग पर्पस के लिए बनाए जाते हैं। वैसे ही फिल्म सर्टिफिकेशन के लिए अपीलेट ट्रिब्यूनल है और इसमें भी एक इंडिपेंडेंट बॉडी है और इसमें भी जो मेंबर्स हैं वो तीन साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं मिनिस्ट्री के द्वारा। तो इस तरह से चलता है। मान लो अगर कोई फिल्म मेकर ट्रिब्यूनल से के फैसले से भी सहमत नहीं है, फिर वो finally high court, supreme court, वो वाला रास्ता खुल जाता है, तब इस प्रोसीजर से उसको फाइनली जो है सुप्रीम कोर्ट तक वो जा सकता है। तो इस तरह से आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे ये पूरा वर्क करता है हमारे देश के अंदर, और आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो इसके बारे में जानना चाहते होंगे, नहीं पता होगा, बट आप आई होप कि आपको पता चल गया होगा। तो ये सारी चीजें थी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो in which of the following term cap and trade is use, इनमें से किसमें कैप एंड ट्रेड जो शब्द है, जो टर्म है, वो इस्तेमाल किया जाता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था UPSC की अगर आप तैयारी करो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।